शिमारू विंटिट्स से सारे अबडेट्स पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर प्लिक कीजिए अप्लिक कीजिए और के लिए और एक्सेल उस भ automated भीमटानिk के बारिल बारं मैम लेवर ले रश़ जहे लेवर कर दो कर दो कर दो. हुआ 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 है हुआ हुआ है सोनिया आज जड़ा खाने के शिता देख भल करने न देव लेंग से पहले आ जाएगा रवी ये क्या बत्तमीजी है उल्लू कहीं साथ ममी तो डेटी को सिगार पीने के लिए मना करती है स्वीट केड़ स्वीट केड़ पुआ हाँ चली ना डेटी पिशूर मैं डान्स के लिए इंतजार कर रहा होगा कब अंकल आज मैं भी डान्स पे चलूगी हाँ हाँ चलो यहां खाना कौन देखिगा कहा तु मैंने बावर्ची को ओर्डर दे दिया है तुम वह जाकर करोगी क्या कोई तुमारे साथ डान्स नहीं करता मुझे अच्छा नहीं मालूम होता में तū खाली तमाशा देखनो चाजते हूं को बंदर हो बंदरिया का तमाशा बना राख है क्या क्या फरक है यहां पर गजुद्टुगी की आवाज पर बंदर बंदरिया नाचते हैं और वहां पर बाजे की आवाज पर लड़का उनग्गी तु S alotnia और किमत इंसान की हुआ करती है जी, जी सिर्फ तीन सो रुपए अंकल, मुझे भी एस्पैडर ले दीजिये ना तुम्हे पसंद है सोनिया, दो तीन तो है तुमारे पास गर पे मगर मेडम यह तु सिर्फ चालीस रुपए का है सिर्फ चालीस का है चालीस रुपए भी क्यों बेकरजाय किये जाए यह लिजे सोनिया, कुछ फल लेके घर आ जाना जल्दे से और ख्याल रखना, कल वाले फल खराब थे मैं जरा कम बोलने का आदी हूँ मडम सुनिया मेरे स्वरगी बड़े भाई की बेटी है फिर मा भी मर चुकी है उसकी आपको तो बाद बाद पर गुस्सा आ जाता है दिन रात तो खाल रखती हूँ उसका रात को तो बैचारी सो जाती है दिन को खाल रखें तो बड़ी महर्बानी हो और किस तरह खाल रखूं जो जी उजी चाता है वकटी ये पहनिती है यह हग्त नुकरों को भी होता है तिना खाल गुछा रहे कि वह अपनी मालूम हो नुकरानी नमालूम हो कोई क्या करें भगवाने सूरत ही ऐसी दे दिये उसको सूरत तो खुश रहने से निख्रा करती है मेडम कोई प्यार करें तो यही लड़की चांद का टुकड़ा मालूम हो आप पूछेंगी या मैं पूछी शिला से मेरा खाल है आप ही पूछें तो वैसे मौक्ते से मैं भी टपक पड़ूँगा शादी दया का मामला जरा धेड़ा होता है आप लग उन्हें मुझे बुलाया है हाँ बितिया तुम्हारे डैड़ी तुमसे कुछ जो पूछना जाते है हाँ यह श्री देव जो हैं यह तुम्हारे एक सुपटास दोस्तों की तरह एक सरे कावनवे हैं या इनमें तुम कोई खास दिर्चस्पी ले रही है खास का मतलब मतलब यह के प्यार यह प्यार का लव तो बहुत पुराना हो चुका है ममी आजकल की दुनिया में तो सिर्फ एक ही बात रहती है किसी चीज की जरुवत और उसका हासल करने की जरुवत उन्हें पड़ रही है या आपको या आप दोनों को करता क्या पैसे वाले को काम करने के क्या जरुवत नौजवान है राइस है अपसूरत है और जब यह सब चीजए हैं तो दिमाग ने भगवान ने दिया ही दिया होगा हो सकता है हर चीज से गर भर के दिमाग में भूसा बढ़ दिया हो फ्रॉडता पार। जिए जिए घिए अजिए देटर चुकी है अब मेरे साहँ चली आड़ीं अहाँ चलिए चलिए आगया, आने वाला है, देखोगी तो फड़क उठो, फड़कने के लिए तो बहुत से नौजवान मौजूद है, हस्बिन में तो एक ही खुवी होने चाहिए, समझे, दो लाक सालाना के अमदनी है, ये बात हुई कुछ, अब नजर की दाद देते है, चलो, चलो तेरी तस्वीर चली आई है बहलाने को, और दीवाना बना रखा है दीवाने को दिल खाम चले हम आज किधर कोई देखें, कोई देखें बेचेन जिगर बेताब नजर कोई देखें, कोई देखें, दिल खाम चले हम कर देखें कर दो कर दो कर दो कर दो भीगी सी हवा, काली सी खटा देती है तेरी जुल्फों का पता मौसम है हसी, क्यों ना हो यकी अब दूर नहीं वो जाने वफ़ नमकीन समा, रंगीन सफर कोई देखे, कोई देखे दिल थाम चले हम आज किधर कोई देखे, कोई देखे बेचैन जिगर, बेदाब नजर कोई देखे, कोई देखे दिल थाम चले हम आजा प्राइड़ समय चुटार चर्च के आपकर जाओ पिर ओना आपकर प्रारी पल्डारी पल्रारी पल्डारी पल्डारी पल्रा पार जाओ़ समय यह सक्वाद़ चोटी पे वहाँ एक अपरे जवाँ देखो तो जरा क्यों जुकने लगा और देखके ये क्यों दिल अपना कुछ घटने लगा कुछ रुकने लगा मौसम की शरारत का मन्जर कोई देखे दिल थाम चले हम आज किधर कोई देखे बे जैन जिगर बे ताब नजर कोई देखे दिल थाम चले हम कि निए कि झूली अपनाओ, आठारी टला, आठारी टला, आठारी टला, आठारी टला. जू रेल चले नागिन की तरा लहराती हुई वलखाती हुई फूलों से भरे इन रस्तों के हर मोड पे ये समझाती हुई ये इश्क भी तो है इक चक्कर कोई देखे कोई देखे दिल ठाम चले हम आज किधर कोई देखे कोई देखे बे चैन जिगर बे ताब नजर कोई देखे कोई देखे दिल ठाम चले हम बेखे कोई खूछ थवाइजी बबने करो दो कि ऑे टार पूलीए इन्ना मैंकरनी में प्रिस पारत談 यो जुझ कोई जो fat सबक्स करें देखा तुमने, इसलिए मना करती थी सब गौर से देख रहे है कि कौन जैनवर है जिसके साथ कोई डांस नहीं करता खेर मैं कपूर से कहती हूँ मुझे डांस नहीं करना है मगर सुनो तुसे ही क्यों बिचारी को तंग करती हो दुनिया में सभी खुबसुरत थोड़ी होते है सोनिया, काफी नहीं आई अभी तक मैं तो खुद हैरान थी कि सोनिया, शीला की बेन कैसे हो सकती है जमीन आस्मान का फर्क है दोनों में और यही फर्क तो मुझे में और सोनिया के मा में भी था बिलकुल सोनिया की तरह उजड़, गवार, बचुरत इसलिए तो उसके बाप ने उसकी जिंदगी में दूसरी शादी कर ली थी और वो लड़की, मेरा मतलब है उंकल की दूसरी बीवी तुम कहते थी ना ममी, बड़ी खुबसूरत थी हाँ, बहुत ही खुबसूरत, बहुत ही प्यारी, बिलकुल तुम्हारी जैसी लेकिन क्या किसमत, मोर्टर की एकसिडेंट में दोनों मर गए और सोनिया की मा, उसका क्या हुआ? वो तो उनकी जिंदगे में ही तडब तडब कर मर गई बहादर, हाँ जी जी काफी अगर ले जाए अब गड़े मुर्दे उखेडने से क्या फायदा? तुमने शीरा देव से कह दिया है ना कि तुम्हें बच्चे बिलकुल पसंद नहीं कहें तुम्हें शीरा पसंद ना है इसलिए कह रहे हैं वो आपका जमाना गया दादी यह मॉडर्ण जमाना है और मॉडर्ण जमाने में बच्चों के कोई गुंजाश नहीं अगर सब शीला के ख्याल को होते दादी तो आज हम लोग यहां दिखाई नहीं देते तुम्हारी राय कॉन पूट है क्यों क्या मॉडर्ण जमाने में किसी को राय देने का भी कोई हख नहीं वो जिंदगी ही क्या है जिसमें दो-चार बच्चे नहों दो-चार ही क्यों पूरे दरजन क्यों नहों पूरे दरजन भी हो सकते हैं परके मुझे तो खुशी होगी अगर मेरे एक दरजन बच्चे हो यह का बत तमेजी है सुनिया हर लड़की को मा बनने का शौक होता है शीला जाहे मर्दों से सुखी रखे या दूसरी शादी कर ले और तडपा तडपा कमार डाले तडप तडप कर मरने के लिए भी तुम्हें एक मर्द ढूनना पड़ेगा जो तुम समझते हो मुझे नहीं मिलेगा यह तो मैंने नहीं कहा मतलब तुम्हारे यही है क्यो नहीं मिलेगा मुझे क्या कमी, क्या बुराई है मुझ में, एक नहीं, दस मिल सकते हैं पागल हो गई हो सोनिया खामें पागल हो गई हूँ, घर कोई मुझी को जानता है, उसे कोई कुछ नहीं कहता मैं जितना ऐसे दपती हो, यह और भी मेरे सर के बालो को आती है बटावना, क्या बुराई है मुझ में, और क्या चाही है तुम्में जो मुझ में रहे तो तुम भी ले आओना कोई देव जैसा ढूनते, देव जैसा ही क्यों, देव से अच्छा भी ढून सकते हूँ यह बात है, अपनी अपनी तलाश है शीला, तुम खुसन का खरीदार ढूनती हो, मैं दिल का लेकिन अफसूस तो यह मेरी बहन, कि दिल का खरीदार ढूनने के लिए भी थोड़े बहुत खुस्त की जरूरत पढ़ती है अबियत की रंगीनी की जरूरत पढ़ती है, अदाओं की जरूरत पढ़ती है, जो तुम में बिलकुल नहीं इस कमी को मैं पूरी कर लूँगे कैसे? जैसे भी होगा, आखिर हम भी दसने मैं? मैं? मैं तनमन से उसकी सेवा करूँगे, उसे अच्छे सिचा खाना पगावे खिलूँगे अपने हाथ से कपड़े पहना के काउंपे भीजूँगे, दर्वाजे पे खड़ी होके उसकी वापसी का इंचज़ार करूँगे और रात को? और रात को उस वक तक उसके पेर दबाती रहूंगे, जब तक उस सो नहीं जाता लेकिन सोने वाले के पेर तो जब भी दबाओगी न, अगर वो मिला मुझे मिलता है या नहीं, तुम इसकी फिकर मत करो अपने फिकर करो, कि तुम ऐसी होटलो और क्लबों में हर लड़के के साथ तिगनी का नाच नाचने वाली हूरपरी के साथ कौन सिंदगी गुसारता है तुम हद से ज़्यादा बढ़ रही हो सोनिया लेकिन बगार इसके तुम्हारी जहालत का पता भी कैसे चल सकता है जब तुम खामोश रहती हो, तो लोगों को तुम पर रहम आता है और जब बाते बनाती हो, तो खुस्सा तुम्हारी मौजूद की इतनी बोरिंग होती कि इनसान का दम घुटने लगता है मैं कहना नहीं चाहती थी, लेकिन मजबूरन कहना पड़ता है कि तुम इतनी बेवकूफ, इतनी बदसूरत हो, कि शादी तो क्या कोई तुम्हारे पास एक मिनिट बैट भी नहीं सकता शीला, तुम्हें ये बाते सोनिया के मूपर नहीं कहनी चाहिए मैं बुरी लड़की सही, कितनी ही बदसूरत सही, बगर किसी से तो कुछ नहीं कहती अगर ये ही बात है शीला, तो मैं तुम्हारे देव को ही अपना बना कर दिखा दूगे देव को, ये मौ और मसूर के नहीं हाँ हजो, और जोर से हजो इतना हजो कि तुम्हारे आँखों से आसु लेज़ादा और जब तक ये ही आसु कहाबा अगर तुम मेरे पैर नहीं पकड़ोगी देव देव की बिग नहीं मांगोगी मैं उसे वापस नहीं करूँगी कभी वापस नहीं करूँगी शट अप सॉनिया क्या क्या पारते शीला कह जाती है आप उसे कुछ नहीं कहते हैं आप मुझे को डाटते हैं अंके सॉनिया जब तक तक तुम शीला के माफी नहीं मागोगी इस कमरे से बाहर नहीं जा सकती यह नहीं हो सकता अंके नहीं हो सकता तो तक अपने कमरे में जाओ यह भी नहीं हो सकता मैं कहता हूँ जाओ नहीं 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 मत जाओ वा, क्या बात है तुम्हारी, हिंदुस्तानी और अंग्रिजी तारिखी किताबों में, तुम्हारी जैसा मेजी जनरल नजर से नहीं गुज़रा Mr. Dev Mehra सुलिया, तुम्होश में आख जा सुझा से सही Mr. Dev Mehra Hello Dev Hello Shina आओ दे, तुमको सबसे मिला दूँ ये मेरी प्यारी बेती शीला और ये, ये सच मुझ मेरे पती ही माडम होते है मेरा भी यही ख्याल है और कौर से देखो तगर में पत्ता भी पड़ा होगा ताजी भी क्या खुब्सूरा जिम्ले करती समस्तार की बहुत है समस्तार की खुब्सूरा जिए बच्चा है आओ देवा, वैस्तार अच्छा, और सुना जिए सोनिय जी दुबर्ट्चे कुछ आप से पूशना चाहता है सोनिय देखो तो क्या कहगा आंथी ये काम आपका है देव जी याद है क्या कहा सोनिय तुमने? मैंने कहा बवर्ची खानी का काम आपका है आपको ही जाना चाहिए ओ बेर बड़ा खाना देख लो घर वाली को तो चैन ही नहीं मिलता और बाहदू, बीबी जी को बवर्ची खाना दिखा देना 20 साल में दूसरे दुपे जारी है सोनिय जाक कि दखया तो गिस्ट रूम थीक है यह नहीं और देव का समानी ओही लगवा देना अंकल, मर्दो का काम मर्दों का ही करना चाहिए ये काम आपका है हँँ राइट राइट, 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 राइट यह एट, राइट, मैगर और वाओ देखा देख? व्हित विपनाद। सोन्यान ज़्या ज़्यारा हुष क्यों..डिया ज़्यारा ज़्यार? सोन्या ज़्यारार रह्म हुष। ये रिखन्या हूवा हुष। आप खड़ेगे, बैठ जाएगे ना, आप पुछ परेशान नजर आ रहे, आप आईगे, समझिए जी, मैं बिल्कुल आढ़ो, आप अराम से बैठ जाएगे, ना, जी, मैं बिल्कुल ठीप हूँ नहीं जी, ये बात है, आप कुछ है, और कुछ आईए आपको, जी, मैं अपने कमरे में जाकर हाथ मुध होई हूँ, वाइ नोट, इसमें शर्माने की क्या बात है, आईए ना, आप तक्रिक न कीजिए, आप सिर्फ मुझे मेरा कमरा दिखा दीजिए, वाह, आप तो महमान है हमारे, आज़े, आज़े, हमारे, आज़े, आज़े, हमारे, अनाडी बिलकुल अनाडी लड़की है, आपका कमरा, आप सीटी बहाद अची बजाते है, आप नहीं बया सकते हैं, क्या, जी, मैं, जहाँ, मैं भी बजा सकते हूँ बजाए ना, इस तरह यू नहीं, इस तरह आपको शुर कीजिये, मैं जरा हाथ में दोकर अभी आता हूँ गब्राई अगर नहीं, बजाएगे जरूर सिटी अगर नहीं, बजाएगे जरूर सिटी पे दा रहे हैं आप ब्रावो, वंड्रफूल क्या खाता मैंने क्या को उफसरूर शिटी बें दा रहे हैं आप अरे, मैं तो समझाता है, यह तो शिला किसरी की आवाज है कोई बात नहीं, वो सिखा देगी आपको यह तो बड़ी काम की चीज है और अगर किस से प्यार हो, तो लाख रुपे की मैं और शिला तो कभी कभी सीटियो में नहीं बाते करते हैं पचास आदमी बैटे हो, कोई समझ नहीं सकता क्यों कर? किसी से कहिएगा नहीं, मैं आपको बताय देता हूँ यह देखिए चांदियो मैंने क्या कहा? मैंने कहा, मुझे तुमसे बहुत महबत है सुना आपने, कहती है, तुम बहुत प्यारे हो आपको मालमनी कॉलेज भर के लड़के, श्रीला के मुस्कुलाट पर आखें बिचाने को तयार रहते थे और वो सिफ मुझ से प्यार करती थी मैं अपने आपको बाच्छा समझता था प्रित्विराच चाहन के खांदान का अब आपने क्या कहा? मैंने कहा, दुनिया बहुत हसीन देखें मगर तुमसा नहीं देखा उसने क्या कहा? उसने कहा, मेरे प्यारे जूटे कहीं के इसका क्या मतलब हुआ? मैंने कहा, काश में इस वक्त आपके करीब होता और इसका मतलब आप लोग परल है इसका मतलब मुहबच बखवास है इसका मतलब गर्टे हैं चेनन में जाओ जड़ाओ जड़ाओ मतलब एक उड़ाओ जड़ाओ L O V E Love Love O R E B हाहाहा बात एक नजर की खेल एक अधा का तो फिनाने वाला प्यार जो कहूं का दिल मिलाकर दिल से देखो क्या है रंगे वहाँ क्या है रंगे वहाँ लव का मतलब है प्यार प्यार दिलों का करार लव का मतलब है प्यार प्यार दिलों का करार प्यार दिलों का करार बी, ओ, आर, इ, बूर एक खसी हों टूपे, एक हया आँखों में इंदोन जब तक राएं, प्यार्ब साथ में जो वपाना हो तु ये हैं, दो घड़ी का खुमार लव का मतलब है प्यार, चार दिलों का खरार लव का मतलब है प्यार, प्यार दिलों का करार प्यार दिलों का करार बी, ओ, आर, ई, बोर खुब सूरत बते, और खुद भी हसे हो लव का मतलब है प्यार, प्यार दिलों का करार लव का मतलब है प्यार, प्यार दिलों का करार प्यार दिलों का करार बी, ओ, आर, ई, बोर मुझे मालुम हो गया, अच्छी तरह मालुम हो गया मुझे कोई पसंद नहीं करता, मुझे कुछ नहीं हो सकता पागल कुटे ने मुझे काता था जो मैंने कहा कि मैं देव को अपने बना लूँगे अगर ना बना सकूँगे, तो लोग मुझे पर हसेंगे पहले से भी जाना हसेंगे मगर हो भी क्या सकता है मुझे में धरा ही क्या है कि कोई मुझे पसंद करे आखिर मुझे में क्या खरावी है दादी एकाथ खरावी हो तो बताई भी जाए तुझे तो सर से पैर तक ओवरॉल करना पड़ेगा कितरा यह चश्मा क्यों लगाती है मेरे सर में दर्द होता है दादी जब तक लगा रहेगा मर्दों के दिल में दर्द नहीं पैदा कर सकती अब चल उठा हाथ में धो ले जल्दी आपने मेरे बाल क्यों काट दिये इसलिए के आजकल मर्दों को औरत के लंबे बाल पसंद नहीं आते क्यों जादी शायरों ने मर्दों के बालों के तारीफ शुव कर दिये अब इन्हे औरतों के बाल क्यों पसंद आने लगे फर्माते हैं उड़ें जब जब जुल्फे तेरी कुवारियों का दिल मचले दिल मचले ले पाउडर लगा दादी लगा जल्दी आँखों में सुर्मा लगा हम मालुम होता है दो हिरन जख्मी की ये सियाद ने एक तीर से अब जल्दी से होटो पे लिपस्टिक के शोले भरका दिल जिलाने के लिए अब मेरे जान जल्दी से कपड़े बदल लो अब मालुम हो रहा है बिजली गिरेगे कही न कहीं हाँ जरत देखो तो किस तरह लहरा के चलती है अर ये चलती है कि जमीन पर उत्तु करती है देख मैं बताती हूँ एक हाथ सी में उपलू पकड़े हम अब फिर यूँ चल यूँ हाँ दुनिया चीख उठेगी कि गोरी जरा धीरे चलो कही कमर न लचके अंग्रीजी नाच जानती हो थोड़े थोड़े से काम नहीं चलेगा फर्स करो कि मैं देव हूँ और मैं तुम हो और कौं मैंने तुम्हारे तरफ नाच का इशारा किया तुम आगे बड़ी अब नजरे शर्मा के जुकाओ मुपे मुस्करा तुहे हाँ कभी कभी आँखे भी बन कर लिया करो जैसे कि जजबात मचल रहे हों और तुम इन पर कावन ही पा रही हो आखे खोलो उसकी तरफ देखो अब सरा खबराओ फिर नीची नजरे करो यह है वो अदाएं जिनके चारो तरफ मर्दों की खोकली खोपडियां घूपती है अब हमारा डांस का कमपोटिशन शुरू होता है मैं आपको यकेंद लाता हूं कि किसी भी कमपोटिशन या रेसिंग में कोई सर्टेंटी नहीं है कोई सर्टेंटी नहीं है विनर इवन मनी का घोड़ा भी जित सकता है और हेंड़ेट टु वन कभी यू कन पता विनरू यू कन पता विनरू एवन यू कन पता विनरू यू कर विनरू हुआ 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 प्रश्स जिस भी परका तरफ है वी सो नहींद से, वैफ ब्सक्राय को परणा आजुए आजू आजू कुमपेशन नाइच है और ये कायुटरा के महुने च्पियन है कर दो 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 कर आखर तुम उसे डांस क्यों नहीं करती है करूंगी पहले सकाबिल तो हो जाओ जाए निशीला देख चैंपियन फर्म अद्रास क्या हो आपको पतंग उड़ाई है कभी आपने जा बस ये मालू हुआ कि आप सर अचो के आपको ये मालू होना चाहिए कि जब एक पतंग कट जाती है तो दूसरी उड़ाई जाती है I will dance with you मुझे डांस आता ही नहीं मुझे भी नहीं आता चैंपियान्स वाम के बार्टो काल गुला भी किसके है नैनी शराब भी किसके है बालों में किसके रात बसे देख के किसको सुभा हसे बोलो कौन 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 शकीला गाल गुला भी किसके है नैनी शराब भी किसके है लाम भी बाहें किसके है तेज निगाहें किसके है चूम के किसको हवा चले देख के किसको चांद जले बोलो कौन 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 जमीला नाम दिवा हैं किसकी हैं तेज निगाहें किसकी हैं पूल बरस्ते बातों से दिल को लूठे घातों से जो बिजली को शर्माए देख किसी ना आ जाए बोलो कौन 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 लीला पूल बरस्ते बातों से दिल को लूठे घातों से रंग दमकता किसका है जल्वा जादू करता है शिमला भी धम भरता है पूल कौन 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 सीरा रंग दमकता किसका है रंग चमकता किसका है गाल गुलाबी नैन शराबी लामी बाहे तेज निगाहे रंग दमकता अंग चमकता बोलो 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 कौन अजया! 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 कर दो कॉंग्रेजिलेशन्स चिंबट्टी चेंपियन। थैंक यू हाद लख सिम्ला चेंपियन। देव, अगर मैं जानती तो तमहर साथ ही डांस कोती। गया वक्त पल्टा कर ला नहीं सकता। नहीं तो तुम्हारे लिए ये भी कर गुजबता। क्या खुब्सूरत डांस किया है तुम्हें। तुम इस रॉक अन्रोल को डांस कहती हो। क्यों नहीं। इस ग्रेट आर्ट। बेरी ग्रेट आर्ट। यूरोप का एक मशूर डांसर पागल हो गया। पागल पर मैं रॉक्स पर जाकर रोल किया करता था। जब मर गया तो इस ग्रेट आर्ट का नाम रॉक अन्रोल रखा गया। सुबह कर किया प्रग्राम है। तुम्हारे मेमान है। तुम बनować प्रोग्राम। कल सुबह सिम्ले की सैर को चलेगे। सुबह सुबह सिम्ले, जन्नत मारिम होता है जन्नत। कभी कभी फिरिष्टे रास्त भूल कर निकाल आते है। काले-काले बादल चमक्तिवी बरफ का यू मुझ चुमते हैं, इन जैसे भंडे सफैद सफैद भूलों का मुखड़ा चुम रहे हूं. दादी, यह क्या गोली दूद में डालिया आपने? बुढ़ा पेकी गोली है, जब तक मैं खाऊं रात को नीदी नहीं आती. ओ, स्लीपिंग भिल है? सोनी जी, आपके लिए दूद. हाँ, देखो भादर, आज शीला को मैं ही दूद दे दूँगे. सुभा बिगडी में थी, विसमत खुश है. सोनी बीबी जी जी मूड है. दूदे क्या? जा, दादी, आपके मुं में जरा सा कच्रा लगा हुआ है. कच्रा? हाँ, मैं निकाल दे चूँँँँँआ. कहा है? ओ, गया, गया. दादी, दूदर. जीती रहो. गरम दूद वक्स ते मिलता नहीं, यादते बिगडी हुई है. दादा मर्हुं कहते थे, जब तक कोई गरम गरम दूद प्यार से ना पिलाए, कभी नहीं पियो. आज बड़ी खुश नजर आ लिए, सुनिया. देखो भई, चार दिन की जिंदगी में जगडा बिलकुल अच्छा नहीं. मैंने तो सोच लिया है, कि सच्ची खुशी तो सिर्फ दूसरों की सेवा करने में मिलती है. आह, आह, जैसे जैसे दूद तले के नीचे उतरता जा रहा है, वैसे मेरा खुन बढ़ता जा रहा है. सोजा, राजकमारी सोजा, सिंगले भर की प्यारी सोजा. विचारा अकेला भटक रहा है. अभी चल्दादी, इस केदी का भाने कर दूँगे. अकेली में जाना, रवी को साथ ले लो. पहले नक्रा करना. नक्रा? सूरत सो नू, कपड़ा हजार नू, जेवर लाक नू, और नक्रा करोण नू. दादी. अलब मदा, के माकूफ आख. आख नहीं, आख. नहीं, आख. आ, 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 ओ, ये उर्दु जबान बहुत मुश्किल है, कुछ मुश्किल नहीं, हाव डू जी नो, मैं साथ दिनों से इसे सीख रहा हूँ, पकड़ी में नहीं आती, तुमने ये जबान कितने सालों में सीखी थी, सालों में नहीं, सिर्फ एक दिन में सीखी थी, आ, शक्स, हमारे पड़ोस में एक मुश्ची जी रहते थे, वो हमें उर्दु गा के पढ़ाते थे, I don't believe it, इसका तो पढ़ना ही मुश्किल है, गाना, इंपासिबल, अगर मैं यूँ सिखा दू तो, Oh man, tell it to your grandma, Listen then grandfather, पादा, अलिप पेशो, अलिप से अल्ला, पेसे भगवन, और पेसे परवाना, और पेसे परवाना, जो ना माने शमा को दीपक होगा कोई दिवाना, होगा कोई दिवाना, अलिप सबरा, अलिप जेरे, अलिप पेशो, अलिप से अपन, अपिनभी हुर्मन, अपन अभवाना, पेसे परवन, पपन परवाना, अलिप सबरा, अलिप जेरे, अलिप पेशो, का से कवा काफ कपूतर घैन घटर हूं बोले, घैन घटर हूं बोले, ना से नईया टाल से दिल की हैसे हाए डोले, हैसे हाए डोले, हाए अलिव सबरा, अलिव से रे, अलिव पेशो, अजिपे सबरबा, पेजेर बे, बेपेशबो अलिव से अपन अबिनदी हुर्मन अपन अपवा हपे से बपन पबिनदी हुर्मन पपन पपवा अलिव सबरा अलिव देले अलिपेशो जीम से चुवा चैसे चोरी फिर सीधी पतवाली मीम से महनत दो हाथों की और खे से खुशहाली अलिव से बबिनदी हुर्मन अपन अपवा हपे से बबन पबिनदी हुर्मन पपवा अलम जबराँ, अलम जने वे लिव पेश उ अलम जबराँ, अकेले मरो, मीम जबरमा मचर मरो यह सुattend-ॉसका कहा जा रही है? शिमले किस हेर कू? इस वक्त शिम्ला जन्नत नजर आता है जन्नत कभी-कभी फरिष्टे रासा भूल कर निकलाते है काले-काले बादल चमकती हुई बरफ का मुँ यूँ चूंते है जैसे भॉम्रे सुफेद सुफेद फोलों का मुखडा जूम रहे हो मेरा भी ये जन्नत देखने का प्रोग्राम जरूर था मगर वह आपकी हूर मिस्शीला देवी अभी तक सो रही है लंच के बाद ही उठती है सच जूड़ बोल रही हुआ अरे उनका इंतजार किया तो बूड़े हो जाएंगे आप और वैसे थोड़े बहुत हो भी चुके है ओ हेलो यंग मैं साई ओल मैं नो लग बहुत जगा है जब तो मैं आप ही के साथ चलता हूँ देखे मिस्टर कल तर इस खागर डांस कर लिया मैंने तो आपस करना जाइज पादा उठा रहे है मगर हर्च क्या है आप तो अकेली जा रहे हैं मुझे अकेली घूमने में मज़ा आता है यकीन मानिये घंपनी का मज़ा कुछ और ही है तो फिर एक शर्त पर जो कुछ मैं कहूंगी करना पड़ेगा अगर आप मर जाने का हुकम देंगी तो भी मज़ूर कर लूगा मरने वालों की सूरते कुछ और ही वा करती है खैर चलिए जास्ट मेंट अगोस सर्भू सर्थ." ये Tारी ही देख रहे है शेला के कई दोस्तों ने एक साथ में बरफ पे चाणाने की पकोषिस की मगर एक कामयाब न हो सका इसमें कौन सी थो बड़ी बात है Dat's Azizy भाग को भाग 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 को भाग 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 आपकी तो वही मिसल है कि बेटा चड़जा सूली पर राम भला करेगा लेकिन दिखा दूगा कि मैं क्या कुछ ने कर सकता मिस्टर देव कोई और भुली हो याद आई मैं आपको जब बहादूर मानूंगी बिना जीन के घुड़े पर बैठ जाओ याद आफ लेकिन आपको अपको बहादूर मानूंगी तो आए लेकिन अबला करेंस आप मानती हूं तुम बहादर हो अगर बहादुरी का यही सिलसला जारी रहा तो दम निकल चुका होगा और खाली हड्डिया बहादुर बनी अगड रही होंगी एव मैं यहां से नहीं कूछ सकता मैं बहादूल बहादूल नहीं हूं सुनो तो सही वो सामें होंगाड माच कर रहा ना जिसकी बन्दों की चमक तो यह मोग नजरा रही जया हाहां वही वही मुझे नहीं दिखा जिता उसका खुर मुझसे नहीं होगा फिर वही हाँ छोटी सी तो बात है मुझे उसकी हेलमेट पसंगा गई है हाँ हाँ असंचा तो काम है देखो आहिस्ता आहिस्ता पीछे से जाओ एक सारा असी हेलमेट उपर उठा के एक दूर से खेचो और भागो बस और भागे सिर्फ छे महीने सेंटरल जेल में गुजार दो बस तुम पकड़े थोड़ी जाओगे अच्छा हाँ वो होमगार थोड़ी है वो तो एक बागल है लेकिन उसके पास बंदुक कहा से आई असली बंदुक थोड़ी है इतना भी नहीं समझते फिर भी मैं नहीं पुम फिर भी मैं ऊतना बागे बंदुक कहा साँनोंक ऩ और दो है और, हो चोब्ड करो में! गुझिक प्टरोग्स आघिए, और! ऐसान ऐिए, और सभ्सकारी जबालांदे जव्रीक गॉझिक वुझिक जड़ा यई पुछिक गुझिक झाल झाल इससे ज्यादा बेवकुपी और क्या हो सकती है? जो तुम कहती जा रही हो, वो मैं करता जा रहा हूँ तुमारा क्या ख्याल है? मेरी ख्याल में तुम बहुत बहादर हो बहुत अच्छे तादा मरूम ठीक ही का करते थे क्या? कहते थे बेटा, अकल और महबत में सक तुश्मनी है महबत में हर दीवाना पना औरत को पसंद आएगा उसके खातिर कुकुडू कू करो, घटर गू करो, सर के बल खड़े हो जाओ कपड़े फाड़ कर जंगल में भाग जाओ, जो चाहे जख मारो कभी खाना ना खाना दादा मर्हूम वो कहते थे, डैड़ी ये कहते है आपको इसके लवा और कुछ पी आता है बड़े नाजों का पाला हुआ हूँ पर दादा मर्हूम कहते थे कि अच्छा खाना सिर्फ औरते पगा सकती है और आप मुरहुं क्या कहना चाहते हैं यही ना कि आज का खाना में बनो यही जमाना है, दुआय ले लो जिंदें के भर काम आएंगे आज का खाना में ही बनाऊगी महराज ममी की कसम, खाना तो क्या में फ्लेट नङका हगा यह दोम्यी की याद कैसे आगई इसलिए कि जो जुमला तुम्हारी जमान से मेरे लिए निकला है, बिलकुल यही जुमला मैं भी डाडी से कहती है विम साब, मिस्टर देव आगए है गुद मॉर्निक शीला गुद मॉर्निक देव माफ करना देव एस विजन मेरी आख नहीं खुली और तुमें सेर के लिए अकेले जाना पड़ा कोई बात नहीं, और मैं अकेला कब था तो फिर किसके साथ गय थे? वो, वो तुम्हारी याद को सीने से लगा है पूरा सिमला चानबाना चल्दी से तयार हो जाओ, मिस्चिमला कॉंटेस के सिसले में मैंने लैंच दिया है, सवेरी से चलना है लेकिन मेरी लिए यह खास तौर पर खाना पकाय जा रहा है कौन पका रहा है? सो, सो, सो सुबह कितने प्यार से पूछ रहा था मैंने का जरूर मिस्टर, कहने लगा खाईएगा क्या मैंने का जो कुछ भी प्यार से खिलाओगे अब तुम ही बताओ, इस गरीब का दिल तोड़कर किस तरह बहार लंच खाना जाओ और तुम्हें मेरे दिल का कोई खैल नहीं तुम्हारा दिल प्यार के रहने की जगा है, तोड़कर फिर जोड़ा जा सकता है मगर करीबों का दिल भगवान के रहने की जगा है अब तुम ही बताओ, भगवान का गर कैसे बरबाद करो बहादूर मैं भी बहादूर को घर से बाहर निकातूँगी क्या समझ का इसने तुमको बहाद जा सुख अरे अरे नहीं शीला तुम बीच में मत बोलू, मौकरों का डिसिप्लिन खराब होता है अच्छा बाबा मेरी तौबा हुई, मैं चलता हूँ तुम उससे कुछ का कहना जाओ बही जाओ अरे ये तुमने अपनी शकल क्या बना रखे जरायने में तो देखो मिस्टर देव अगर शादी से पहले यह हाल है तो शादी के बाद क्या होगा देखो, आज किसी चीज को हाथ ना लगाना खाना मैं पकाऊंगी जी बीबीजी ये कबाबों का खीमा इतना मोड़ा क्यों कुसे इसे महिन कर दो ये रोटी किसने बनाने को कहीं थी आज पूरियां बनेगी और ये क्या बस इतनी सबजी लाए हो भागे दो तिन सबजी और ले आओ और मीथे में क्या है जी से बईया खाली समया जी क्रीम लेते आना और कुछ चाहिए बीबी जी आउट आउट हाँ अब तुम गर्ण गर्म पूरी बनाओ और मैं मेज लगाती हूँ हाँ बाहदू उन्हें ये सब लोग तो बाहर खाना खाना जा रहे है कौन सब आउट आउट अंकल अर आउटी जा रहे है बीवी खाने पे नहीं रहेंगे क्या मैंने कहा न आपसे तो मैं कैसे मालूँ छीला बीवी ने कहा था शीला ने कहा था जी हाँ लेडीज और जेंटलमें आज हम यहां मिस सिमला की ब्यूटी कॉम्पिटिशन की सिल्वर जूबली मनाने के लिए कठे हुए हैं भगवान की किरपा और अल्ला की महरबानी से पचीस बरस से जब से मैं इस कमिटी का प्रेजिडन बना हूँ कोई साल भी यह कॉम्पिटिशन नहीं रुका थुनियां भर में लडाईयां होती रहीं लेकिन हमारा यह ब्यूटी कॉम्पिटिशन वही आला ग्रांट स्टाइल में हर बरस पेश किया गया है इस साल एक रेडियो हिंदुस्तान रेडियो की तरफ से एक जेप रिकॉर्डर कापल भाईज की तरफ से और तीन बरस का फिल्म का कॉन्ट्रेक्ट फिल्मलाय बॉम्पे की तरफ से आफर हुआ है अब मैं आपके सामने रूल्स और रेगुलेशन स्पेश करता हूँ रूल नमबर वन कोई भी कॉम्पेटीटर की उमर सत्रा साल यानि स्वीट सेवन्टीन से कम और पचीस बरस से ज्यादा नहीं होनी चाहिए हलो Mr. Devkumar Mehra आपका तेलीफोन uh excuse me I am sorry I am sorry sir not at all not at all hello Dev speaking रूल नहीं आती you shameless man मुझे खाना पक्वाया और खुद वहां मरने चले गए जी हाँ, बड़ी जल्दी में शिमले आना हुआ सोचा तार दे दूँगा मगर भूल गया मिजर जनरर राजपल सिंग के यहां ठेरा हुआ हूँ जब जी चाहे आजाईए, आप ही का मकान है यही मेरी बात का जवाब है कुछ घास खा गया हो जी नहीं, अभी किसी ने खाना नहीं खाया मैं तुम कुछ शरीफ आदमी समझती थी आप सच समझते थे, फिर मिलूगा मैं रूल नमबर वन फिर से दहराता हुआ किसी भी केंडिडेट की उमर सत्रा साल यानि स्वीट सेवन्टीन से कम और पचीस बरस से ज्यादा नहीं हो सकती है Mr. Devkumar Mehra another call for you excuse me I'm sorry, I'm sorry I'm awfully sorry, sir yes, sir hello, Dev speaking मालूम हो गया, तुम थर्डेट आदमी हो you're right, you're right तुम इडियट हो, बेकार आदमी हो हम लोग आपकी तरह बेकार नहीं है याब होत काम हो रहा है I'm sorry, sir मैं रूल नमबर वन थर्ड टाइम दोहराता हूं किसी भी कैंडिडेट की उमर सत्रा साल से कम यानि स्वीट सेवन्टीन से कम और पचीस बरस से ज्यादा नहीं होनी चाहिए मिस्टर देव राज महरा मालूम होता है और सिम्ला ब्यूटी कॉंपिटीशन के बजाए और इंडिया टेलीफोन कॉंपिटीशन हो रहा है I'm terribly sorry, sir Sorry, sir Hello Assalamualaikum या बिंते शेख अल बुखारा बुखारे की शेख की पिंसेस हमारे ब्यूटी कॉंपिशन में शरीक होना चाहती है Yeah Namaskaram नले दुंडे आया यो तुम भी, जरूर जी अरे मदरास के सबसे बड़े चेटियार की लड़की हमारे ब्यूटी कॉंटेस में शरीक होना चाहती है Yeah Yeah Hello Nomaskar, क्या मुणा चेन, आपनी अच्छा, मिस्चोई, एक खुड़ी बल गेचियामी क्याम कलकत्य के सबसे बड़े जागरतार की लड़की हमारे ब्यूटी कॉंटेस में शरीक होना चाहती है Yeah आप टेलीफोन या रख दीजिए टेलीफोन रख दीजिए यहीं खड़े रहिए आपका टेलीफोन फिर से आएगा जी नहीं जी हाँ मैं रूर नमबर बन फिर से दोराता हूँ Hello जी नहीं जी हाँ यहीं Hey मैने टोमाठो सूप मंगाय था जी वेपलों मुझा गल्पी से चिकन सूप्ली प्लीचेंचेंजर से जी तेख दीचेंजर सो रहाँ जी प्लुख मैं कप्डे बदल कर आता हूँ Excuse me Excuse me Sir! I'm terribly sorry औरत को खान पकाने में जितनी तकलीफ होती है मिस्चर देव, उससे ज्यादा खुशी उस वक्त होती है, जब कोई खुश होकर उसका खाना खाता है, उसके खाने की तारीफ करता है, और दादी तो अक्सर कहा करती है, कि मर्द का दिल जीतने के लिए सबसे अच्छा इक तारी जी कबाब हाजर है मिस्चर देव, तो कबाब पसंद आए मिस्चर देव आपको, जी शुक्रे की क्या बात है, मैंने तो आप ही के निपकाए थे, ये लीजे, गरम-गरम पूरी हाजर है पूरी गरम थी, आपका मूँ जल गया, सुर्व तो सबर से काम लीजे नमिस्चर देव और भौक कर नहीं, नवाला भौक कर खाई ये लीजे, दही के रायते का एक चमचा, तबियत खुश हो जाएगी मिर्चे थे इसमें, माफ कीज़े, अभी पानी पेश करते हूँ माफ की चाहते हूँ सबर देर होगी, आपके पानी पीने का बर्तन तो अलग ही रहता है ये खाना कहां लिया जा रही हो? खाऊंगी अकेले अकेले? बिलकुल अकेले और महमान? बड़ा बैमान निकला, वादा किया और चला गया वो तो शीला ने जिद की थी, तुम्हारी कसम मैंने कितना कहा, लेकिन किसी तरह नहीं मानी जैसे शीला तुम्हें गोद में उठा कर ले गई थी, बेबी हो ना? ए बेबी ए जी ए बेबी ए जी इथरा आ गया घूम जा घूम गया मान जा मान गया अक कहो क्या खाओगे? जैसे बेबी ए बेबी ए जी ए बेबी ए जी इधरा आ गया घूम जा घूम गया मान जा मान गया अब कहो क्या खाओगे? जैसे बेबी ए बेबी रुत है रंगी मी हवादी है नशीनी ओ प्यारे मगर भूक मेरी मिटा तो न सकेंगे नजारे मगर भूक मेरी मिटा तो न सकेंगे नजारे हाँ इधरा आ गया बैठ जाओ बैठ गया उठ जाओ उठ गया अब कहो क्या खाओगे? कर ले जी ए बेबी देखो तो गा पंचे मजूर से सदा में क्या भूले? देखो तो गा पंचे मजूर से सदा में क्या भूले? भूका है या प्यासा तरप के बेचारा मुखोले आ इधरा आ गया जुक जाओ रुक जाओ जुक जाओ जुक गया आप कहो क्या खाओगे जले भी है बेबी हम तो तुमारे जी महमान बनके हाई मर गए हम तो तुमारे जी महमान बनके हाई मर गए बहुत शुक्रिया जी कि एहसान हुम पे चुकर गए बहुत शुक्रिया जी कि एहसान हुम पे चुकर गए आई धरा नहीं आऊंगा गुम जाओ नहीं घूमूंगा पाल जाओ नहीं मानूंगा भूखे ही क्या जाओगी उचले भी ए बेबी सजा तो हम देंगे इधर जरा लाओ ये बईया सजा तो हम देंगे इधर जरा लाओ ये बईया इधर आओ बैड़ गई जाओ बैड़ गई जी आपको हो क्या खाओगी जोते की ए बेबी ए जी लो ने! वह वह जी वह इसी मुझे अश्की का दावा करते थे अजनभी तो तरफ तरफ के मुबारिब बात की और जो अपने हैं उनको नजरें ढूले। देखो भाई, ये दिल दुखानी वाली अदा अच्छी नहीं होती, एक तो प्रोग्राम बोरिंग, दूसरा सूप गिरा, यहां आया तो किसने खाने तक को नहीं पूचा, जिया सोनिया तो थी घर में सोनिया, उसका होना ना होना सब बराबर है कुटे से खेल रही है, बिली को प्यार कर रही है, इतने बड़े घोड़े को बेबी कहती है, अभी अभी ये खरगोश के साथ गाते गाते हैं, नजाने कहाँ चली गई मैड गल, अइम सॉरी माई जिया, कैच मी ये तुमारे कप्टे कैसे लिल होगा खुस्य में आकर फूल में फांग पड़ा, दो घंटे से नहार आँ, तुमारी अगर यही हालत रही तो किस दिन जानवान दे दूँगा तो जबरदस्ते उस्सा करते हैं, वहाँ होते तो तवियत खुश हो जाती, सब लोग मुझे देखकर दंग रहे हैं, कहने लगे, ब्यूटी इस जॉए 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 यह मेज क्यों नहीं छोड़ते है, क्या करो, यह मेज मुझे नहीं छोड़ रही ह हाँ, आप बैठो, ऐसा मालम होता है कि 100% chances मेरे मिस शिमला चुने जाने के है, इसका यह मतलब हुआ कि 0% chances अपने रहेगा, जब तुम फिल्म स्टार बन जाओगी तो मेरा क्या काम होगा, तुम्हे काम की जरूरती क्या होगी, एश करोगे, और मैं तुम्हारा शोहरे नाम जरूरता अधाय का नमोना जा रहा है, हאं और जब लोगों की तरफ मेरी पीठ ओ जाएगी तो कहेंगे का शरापत का जनाज़ा जा रहा है, यू आज स्टार स्रीस नाटाई मैं ज्टार जेलनुकलर, ऐससका इसजलनुक्त الإ обязय् boy I'll kill you. I'm jealous. देख, तुम सोचते होगे कि शीला अजीब किसम की लड़ी है. मुझे सिम्ले बुलाया, और कुद एदर उदर भागती पिठती है. लेकिन ज़रा सोचो तो डाली, मैं कितने बिजी रहती हूं. कितने लोग मुझे खेरे रहती हैं. कितने बेकाल लोग हैं. बेकाल नहीं, सबके सब ग्रेट आर्टिस्ट हैं. और उनको इंस्पायर करना मेरा सोचल फर्ज है. अच्छा? आगे कि यही लोग जीनियस होंगे. और मेरा ख्याल है कि देश के हर घरती शीला शीला की आवाज आएंगे. मेरे एक ख्याल में आगे बढ़कर यही लोग पागल हो जाएंगे. और देश के हर पागल खाने से चिलाएंगे. शीला, शीला. कल सुबाह में तुम्हार साथ सुनने की सेर को जरूर चलाएंगे. आज की तरह? आज तुम्हारी कसम सोंगे नहीं. पारे गिन-गिन के रात करते हैं. हाई. अरे, तुम क्या नहीं सोंगी? तुम्हारी किसमत सोएगी, बहन. मैं तुम्हीं सुलाओगी. जोल भी बचेगा, तु अपनी कसम आक्ष नहीं खुलेगी. तुम्हारी किसमत नहीं तुम्हारी को जाने मुझे नीन क्यों नहीं आई? गोलिया कहीं थंड़क के वज़े से सिल्टों नहीं गहीं जादी. ये कैसे हो सकता है? कल ही तो मंगाई थी. तो फिर नखली होंगे. आजकल दवाँ में बड़ी चोर ही होने लगी है. कोई किसी को क्या कहे? सभी चोर हो गये हैं. जीती रहो. चोर कहीं के? ये कमबख्त बावर्ची आधा दूद खुद पी जाता है और आधे में पानी मिला देता है. आज मैंने चोर को पकड़ा. सच सुन्या, तुम्हारी खसम इंसान को जिन्दा रखने के लिए खालस दूद नहाइच जरूरी है. अच्छा खाना भी जरूरी है सुन्या. खलत. अच्छा खाना मिले या ना मिले. मगर देश में खालस दूद की नहरे अवश बहती रहे. अच्छा जरूरी है. अच्छा जरूरी है. हल्की हल्की सिट्यों से अपकाम ही चलेगा. महबत बहुत दूर तक पहुंचुकी है. ठोल बजाएए. जब शिला देवी की शायद आंग खुल जाए? बगवान न करें उनकी आंग खुले? जिस दिन खुल जाएगी मेरी खैरियत नहीं. अब करें फिल में तो चाहती भी यहीं. कि किसी दिन आप पिटे, और में तमाशा देगा. तालिया पजाब आकर कहो. सिमने में मजणू के एक आउलाद बिट गई. शायद आप यह दिखानी की कोशिश कर रही हैं, कि यह मजाग है? नहीं साब, यह तो नफेट रुमेंबर है. जरा मेरी आखों में आखे डाल कर यह तो कह देना, कि तुन्हें किसी से प्यार नहीं है. नहीं. नहीं? नहीं. मेरी कसम बिल्कुल नहीं. नहीं, नहीं, नहीं. यह दुश्मन ने तमन्ना इसका जवाब दे दे. काहेगा? यह हाँ बने तो क्या हो, मरता हूं जिस नहीं पर. क्या हुआ? क्या हुआ? मुझ आ गई. आओ उठा के ले चलो. महबत के जख्मी के उठा के नहीं, बिठा के ले जाते हैं. कहां? दिल में? रिक्षा में. और रिक्षा खुद खेंचना पड़ता है. मैं आशिक हो, रिक्षा वाला नहीं. बस, अभी से यह हल है? इब्तदाए इश्क है, रोता है क्या? आगे आगे देखिए, होता है क्या? यह बात है, तो खिचूंगा रिक्षा. लेकिन मजदूरी क्या में रिक्षा? वही, जो मजनों को मिला करती थी. खुने दिल पीने को और लखते जगर खाने को. यह घिजा मिलती है लेला तिरे दीवाने को. अरनुड़ में रिक्षा थिह, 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 थिह थिह, थिह, स्य४ थिख, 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 थिख दिग, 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 तेग, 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 ओई रुक के ओई थम के तो चल रिक्षा वाले के उड़े उड़े जाए मेरे देसु काले जाले ओई रुक के ओई थम के तो चल रिक्षा वाले के उड़े उड़े जाए मेरे देसु काले जाले ये देसु काले जाले सुरतिया तो है ही आदावी प्यारी प्यारी है आदावी प्यारी प्यारी हसीनों की सवारी है हसीनों की सवारी बड़ी तकदीर वाली रिक्षा हमारी है हसीनों की सवारी है तू बठी रह याएि है कर दो है तू बठी रह तू बठी रह तू बठीन रही है पहला पहला किराया पहला पहला ओ जाने माने सुनले ये रिक्षा कुमारी है ये रिक्षा कुमारी हसीनों की समारी है तीक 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 किराया तुंगिया था कि है तेरा मेरा सांजा जान देयो हीर जी ये जान भी तुम्हारी है ये जान भी तुम्हारी हसीनों की सवारी है हसीनों की सवारी है बरड़ी तक्दीर वाली रिक्षा हमारी है हसीनों की सवारी दिग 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 दि यह भी खोश नहीं कि कोई आ रहा है गुट मॉर्मिंग देव गुट मुर्मिंग फादर सिट तान, सिट तान, सिट तान ओ, मिस्टर देव कुमार मेरा ए, यह तेलीफोर्ट कर्ल देव तुम्हारी शाज़े हो चुकी जी नहीं क्या होनी वाली है? जी यह ओ, नुँए यह जी थाज़े होता है I understand I understand I don't understand Yes No Yes No जी तुमको ख्याल होगा कि कॉलिज के स्टेज पर You were wonderful जीढ जी की ऑड़लेस मैं आच साम को एक चरईटी श कर रहा हूँ और आप्टाराई ते यह अभरे तीन के आपनी के विए वास ने दो कारशाए जैए अपर। इस जेता है अर्ण करना कुछ ने लन्हें यह थाजी प्रॉमिटू फ्रॉमिस प्रॉमिस फ्रॉमिस फ्रॉमिस वाट्टू प्रोग्राम, गोड ब्लेस्ट यू बोड थेंकिये फादर हाई, मैं कहती हूँ अगर उसको पलता ही खाना था तो क्या मैं मर गई थी? ओफ, ओफ, यकीन नहीं आता कि ये सच शीला, क्या ऐसा हो सकता है कि चलती फिर फिर सड़ा परते हाप एके? ये तक तुम जानती होगी के जाग रही थी ये सो रही थी? तुम्हारी कसम खिला मैं जाग उठी लेकिन तुम अब तक सो रही हूँ इस सब क्या हो रहा है? कसम से अभी अभी सड़क पर तमाशा देखकर आ रही हूँ देव आंथनी बने रिक्षा खीच रहे थी और सोनिया ख्रियोपेट्र बने रिक्षों में बैठ ही थी गाने गाये जा रहे थी अब भी नहीं चौक होगी तो जिन्दीगी भर पच्ता होगी सर पर हाथ रखकर रोगी फिर मुझसे मत कुछ कहना देव तो शरीफ आदमी है यह सब उसी बेशरम लड़की के कर्तूद है मैं कहती हूँ उसके छपपर पर 24 गंटे मार्जीद चलाए तो कब तक आदमी ही लगेजी या तो तो तुम इस आख को बज़ा दो या मुझे घर जाने के जादत दो मैं तुमारा तुम चलता हुआ नहीं देख सकते देख विजे तुम बाहर जाओ अच्छा गुद मॉनिं गुद मॉनिं शीला कहां से आ रहे हो? जरा सेर्कल में गया था अकेले? बिल्बुला कहला? जूट बोलना भी सीख लिया वह हुआ है कि मैं जा रहा था असनमे सोनिया मिर गिया थी बिचरी बहुत उदास थी सोचा वाग भी हो जाएगी और उसकी तब्यद भेल जाएगी तुम उसकी तब्यद भेलाने वाले कौन होते हो जी? भई मैं तो खाली तुम्हारी बेहन समझ करी उसको अपनी समझता हो और उस अपनी के लिए रिक्षा की क्या जरुवरती? रिक्षा? कितना समझाया कि इतनी तेज मत चलो भाग रही है, भाग रही है बड़ी जिद्दन है ठक गई मजबूर होके रिक्षा लेनी पड़ी कौन खेच रहा था रिक्षा? रिक्षा वाला? फिर जूट बोले तो महीं साफ बाती है कि जिस दिन से मैं ही आया हूँ एक दिन का खाना हजम नहीं हुआ सोचा इस बाने से थोड़ी सी वरजिशी कर ली जाए शरम नहीं आती, लोगों ने देखा होगा क्या कहती हूँ कहते होंगे कि होने वाली बीमी का दिन खुश करने के लिए छोटी बेन की खुशा मत कर रहा है बेशेरम नहीं गाने क्यों गाई जा रहे थे? जब रिक्षा खिषते खिषते थक जाता था तो गवरा के गाने लगता था डैडी देख लेते तो गोली से उड़ा देते बाप रहे बाल बच गया कई दिन से देख रही है तुम्हारे प्यार में भी बहुत कमी हो रही है देखो शीला सब कुछ कह लो मगर मैं ये बरदाश नहीं कर सकता अपने आलफास वापस ले लो शीला शीला डियर आखिर जाना कहा है? जहन बिन तुमको मेरे साथ चलना पड़ेगा लेकिन शीला मेरे कॉलेज का फादर यहां बीमार होके आया है वो मर रहा है मरे представ तुम्ही बताओ मैं क्या करको मैं किसे कहां? तुम्ही बताओ मैं क्या करको तुम मेरे साथ है लेकिन सुनो जू शिला बिचारे फादर ने आँकरी वक्त मुझे को बुलाया था यह कौनसी शराफत है बहा कआ जाओ और तुम्हारे साथ आहू बखे जौ तुम चलो मैं भी आता हूँ क्या? तुम से कह रहा था तुम चलो मैं भी आता हूँ नहीं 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 बड़ी बेर है मोशिया मरते हुए आदमी के लिए भी तुम्हारे दिल में कोई दया नहीं इसलिए के तुम जूट बोलते हूँ हर मामले में जूट बोला जाता है लेकिन किसी के मनने और जीने में जूट हर्गिस नहीं बोला जाता है अब भी कहता हूँ किसे? तुम्हारे डैडी से जनरल साब आप से एक फैसला चाहता हूँ येस आप से जाजा सख दिल का अदमी और कौन हो सकता है मेरा मतलब है हजारो बहदूर आपने लड़ाई में मार डाले है येस मच्छर की तरह पर्स कीजी कि आपका कोई बुजर्ग मर रहा हो मर जाए? आप समझे नहीं मेरा मतलब है आपका कोई बुजर्ग मर रहा हो और आखरी वक्त आपको भुलाया हो आप आप महां जाएंगे या सेर को जाएंगे ओ इसी मैं तो सब काम छोड़कर उस मरते हुए आदमी को देखने जाऊँगा लेकिन डैडी तुम खामोश हो पुरी उसकी बात तो सुन लीजिए आप भी खामोश रही है हुजर्ग जनल साब मेरे कॉलीज का फादर मर रहा है शिला मुझे वहाँ जाने नहीं देती बताएए कोई जुल्म है ये मस्ट ये मस्ट ये मस्ट गो थैंक ये वरी मच्छ जनल साब दो सो रूपे के शो के टिकेट खरी देते उसमें से पचास रूपे वेस्ट अच्छे काम के लिए चली अभी चली लेडिज एंड जेंटलमेन आज का ये चैरिटी शो उन मासूम बच्चों की एट में है जिनका इस दुनिया में कोई नहीं I thank you मिलल तो हुआ येडि़ उसमें घाफ लेश growl किया है दिल रुबा, प्यार भी कभी किया है दिल रुबा, प्यार भी कभी किया है दिल रुबा, प्यार भी कभी ये हलकी हलकी बॉंदिया ये भीगी भीगी मस्तिया अब दिल रहा के लिट गया किसी को होश है कहूँ जब किसी पे आ गया तु दिल को कौन रोख था किया है दिल रुबाद प्यार भी कभी आ तुम से हो गया जी अभी अभी किया है दिल रुबाद प्यार भी कभी आ तुम से हो गया जी अभी अभी ये बादलों के काफिले शरीर और मन चले है किसकी इनको जूस्त जू इधर उधर कहां चले हमारे साथ साथ है ये प्यार की तलाश में किया है दिल रुबाद प्यार भी कभी आ तुम से हो गया जी अभी अभी किया है दिल रुबाद प्यार भी कभी आ तुम से हो गया जी अभी अभी हवा भी शोख हो गई तुम्हारी जुल्फ जुम के भतक रहे है दिल गया नगाओ जुम जुम के अघर न हो ये भरकने तो जिन्दगी का क्या मजा तो जिन्दगी का क्या मजा किया है दिल रुबा प्यार भी कभी अब मैं आपके सामने यंग स्टेज लवर्स को प्रेजन करता हूं Mr. Devkumar Mehra and his girlfriend My girlfriend's sister Oh, his girlfriend's sister If you can believe it अब मैं जो कुछ हो रहा है सिर्फ डैडी की कमजोरी से हो रहा है अगर ये जरा सकती से देव और सुनिया को डांट दे तो उनकी हमत नहीं पर सकती मैं इनकी जगे होते तो गोले मार देती और आपक ख्याल है मैं छोड़ दूगा मगर सोचता हूँ सुनिया को गोली मारूं तो फिर स्वरगी बड़े भाई की आखिर दिशानी मिट जाएगी और देव? देव मारा गया तो शीरा की शादी किसके साथ होगी? मगर आज कुछ होगा जरूर ओ, साभजादे, इधर आईए गुद मॉनिग गुद मॉनिग गुद मॉनिग बैठो देखो मिस्टर मैं आज कल की दुनिया से सौ साल आगे हूँ और जो बात पुरानी तहजीब में बुरी थी वो नई तहजीब में भी बुरी है तुम मुझे से जूट बोल कर क्यों गए? इसका मुझे भी अफसोस है मैं आपसे माफी चाता हूँ देखा आपने, ये है लड़का अगर गलती की तो माफी भी मांग ली जाओ, जाओ, अपने कमरे में लाओ थेंकी जनल साब बस, इतना ही पूछता था अगर ज्यादा सकती की गई तो देव बागी हो जाएगा बागी मुझे लड़ाई का तजरुबा है और दरसल ये लड़ाई देव और शीला के बीच में नहीं शीला और सोनिया के बीच में है फैसला इन दोनों को करना चाहिए आज मैं फैसला किया देती हूँ आप भी अजीब आदमी हैं सो तो सोनिया अभी मज़ाख काफी बोनी होगा है तुम मेरे बहनों कर अपने आपको बहुत गिरा रही हूँ उस वक्त में तुम्हारी बहन ही थी जो मैंने कह दिया था कि अब ज़रा समझना मैं अपने आपको बहुत गिराने वाली हूँ जब देव को ये मालम होगा, कि कोई शर्ट के लिए उसे पागल बना रहे हैं, तो फिर क्या होगा? और जब देव कोई ये मालम होगा, कि कोई पैसे के लिए उसे शादी कर रहे हैं, तो फिर क्या होगा? शीला, परसों से तुम मुझे यकीन दिलाती रही कि कोई मुझसे प्यार नहीं करेगा, कोई मुझसे शादी नहीं करेगा फिर भी अगर मुझे ज़रा सा यकीन आजाता, कि तुम देव से सच मिझ प्यार करती हो तो शेर्ट के बाद भी उसकी तरफ आग उठा करना देखती तुम कहना क्या चालती हो? कि तुम भी उससे क्यार करती हो? तुम को यह पूछने का कोई हग नहीं अगर तुम देव को वापस लेना चाहते हो तो तुम्हें मेरे पाँ पकड़कर मुझे माफी मननी होगी यह कभी नहीं हो सकता जहनम में जात तुम और जहनम में जाते आज बड़ी खुबसूरत नजर आ रही हो सैच और क्या साड़ी पहनी है नजर नहीं तिकती है दादी में तिकती है इस साड़ी पर जरह सी कमी रह गई है वो मैं पूरी किये देती हूँ यह लो अंगोठी लाओ मैं पहना दू मेरी तरफ से दीवाली का तौफा थैंक्य आँटी शीला कहा है? कितना समझाया कमरे से बाहरी नहीं निकलती न कपड़े बदले है न जेवर पहना है यह कोई तरीका है? आखर बात क्या है? तुम बहनो, पूछो न जाके और देखो भई यह बड़ी बदलामी की बात है अभी तो मामला घर का है कल कोई बात बहार निकल गई तो खानलान की इज़त मठी में मिल जाएगी आँटी उस दिन जबरदस्ती बात बढ़ गई और बढ़ते बढ़ते कहां तक पहुँच गई आँटी मगर मैं जानती हूँ उसमें चीला की जबरदस्ती थी पूजा की देर हो रही है सब तुम्हारी राह देख रहे है उठो ना तुमने तो बेकार बेकार सारे घर को परेशान कर दिया है तुम तो खुश हो ना चलो कपड़े बदल लो, मैं ले आती हूँ शीला आज दिवाली की रात है आज तो इस जगड़े को भूल जाओ कैसे भूल सकती हूँ मेरा दुश्मन भी मुझसे इस सलुक ना करता जो तुमने बहन होकर किया है और तुम जो बहन होकर सारी जिंदगी मुझे रूलाती रही उसको क्यों नहीं याद करती वो क्यों भूली जा रही हो मैं मैं अपनी भूल मानने को तयार हूँ सुनिया लेकिन हार मानने को तयार नहीं हूँ अगर तुम्हारी यही सित है मैं तुम्हारी पेर पकड़कर अपनी हार मानने को तयार हूँ शिला मैं देव के लिए सब कुछ कर सकते हूँ मुची झाहँ से महपए हूँ मुची झाहँ से महपए हूँ कर तुम्हे कुछ की वहाँ कर दू हूँ और तुम हुशत है भु吸, भुह हुई मैं आप मेरे ओखी तुमको इका वादा करवा breaking करो, जा हुआ वादा करो, कि देव से अब इस तरह नहीं मिलोगी करती हो वादा मैं वादा करती हो, मैं वादा करती हो इवनिन देव, हपी दिवादी हरो शीला, हपी दिवादी देव, आज में शीला दांस रहते में मेरे से चल रहे हो नहीं क्यों में शीला, जरूर चलोगा अरे, तुम लोग यहां ख़रे बाते कर रहे हो और तुमारी ममी न जाने तुम्हें कहां कहां जून रही है चलो सोनिया क्या अकेली चले गए? वो नहीं जा रही है क्यों? आज तो दिवाली की रात है लोग खुश्या मना रहे हैं वो धर में बटके क्या करेगी? उसे जबरदस्ती ले चलो मैंने कहा ना वो नहीं जा रही है क्या तुम भी घर मेराने चाहते हो? नहीं भाई मैं तो चले आ हूँ ओडर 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 महरबानी करके आप लोग अपनी अपनी जगा पर बैठ जाएए अब हमारा फाइनल रियर्सल्स का प्रोग्राम शुरू होता है हलो रोड़ी क्या वात? सारी बस सोनिया तो नहीं आई क्यों? क्या वात? यूँ कुछ नाराज ही थी ये रहे तुमारे प्रेकर्स ये मैच बाक्स और ये दोर पर बचे ये रख लो, मिठाए खा ले ना थेंक्यू बुड़े किस सुनो दे बुड़े? बुड़े? Oh no, he's boring I'll make him bright मुझे खुशी है कि कॉम्पीटीटर लड़कियां नाश और गाने के रियरसल्स में एकदम आला ग्रांड हो चुकी हैं और हमारे सिमले के नوجवानों ने पार्टनर्स के हैसिये से काफी स्पोर्टिंग स्प्रिट दिखाई है कल न जाने कौन खुश नसीब लड़की मिस्सिमला चुनी जाएगी और फिल्मालया कंपनी बॉम्पे की तरफ से तीन बरस का कॉन्टर 25 साल से मैं इस कमेटी का प्रेजिदन्ट हूँ अबके यह हरकत हुई तो मैं उस आदमी को पुलीस के हवाले कर दूँगा ओलिये पॉप पुलीस पुलीस बार पिर देव तरवाद मद करो मैं कहता हूँ तरवादा बंक करो मैं सब की तलाशी नूँगा आपकी आपकी और विस्था देवकुमार मेरा विस्था उस पुलीस पुलीस अबने मुझे क्या समझ रहा है मैं कोई रवलेश्ट हूँ मैं कोई अनर्किस हो दूर से बखिट किजिएगा मुझे हाथ लगाईगा शरीफ हो मैं? यह यह नही हुआ करता देखिये देव तुम आफिल आज दिवाली की राथ है मैं कुछ शगून करना चाहता था और मैं किसमस्था यह लो अपने क्रेकर्स अब निगल जाओ यहां मैं अजब तक ख़त अपने हो दो बापिस गाना गेर राओ हाहा कौन है? मैं जिसे तुम्हारे बगार दिवाली के यह दिये पुझे-पुझे से लग रहे है क्यों आये हो यहां? जानते नहीं मेरा बेडरूम है और मैं घर में अकेली हूँ मैं भी तो अकेला हूँ मैं नहीं चाहता सौनिय हम दोनों अकेले रहे लेकिन मैं तो चाहती हूँ तुम जाओ यहां से तुम से बगार मिलना नहीं जाओंगा मैं नहीं मिलना चाहती तुम से लेकिन मैं तो मिलना चाहता हूँ तुम हद से बढ़ रहे हो देव हद से ज्यादा प्यार भी तो करता हूँ तुम्हे दिमाग खराब हो गया तुम्हारा तुम भूल रहे हो कि तुम शीला के लिए आये हो यहाँ तुम्हें उसके साथ रहना चाहिए जाओ, मैं कहते हूँ जाओ यहाँ से दर पे आये हैं असमले दिल हथेली पर है सुनले हम न जाएंगे दर पे आये हैं असमले दिल हथेली पर है सुनले हम न जाएंगे जिन्दगी में तो किसी से प्यार करना था जरूर मर गए हम आप पर वैसे भी मरना था जरूर हाजी मरना था जरूर जान लब पर है असमले सास जब तक है तु सुनले हम न जाएंगे दर पे आये हैं असमले दिल हथेली पर है सुनले हम न जाएंगे यू न ठोकर मारिये के तूप जाएगा ये दिल तूप जाएगा ये दिल आप पच्चताएंगे फिर ना हाथ आएगा ये दिल हाथ आएगा ये दिल ले इसी दिल की असमले खाक होकर भी तु सुनले हम न जाएंगे दर पे आएए हैं असमले दिल हथेली पर है सुनले हम न जाएंगे मैं कटा भी राह में था छोड़ आए हैं उसे छोड़ आए हैं उसे जाम अपने हाथ में था तोड़ आए हैं उसे तोड़ आए हैं उसे तेरे प्यासे हैं असमले दूर से आए हैं सुनले हम न जाएंगे दर पे आए हैं असमले दिल हथेली पर है सुनले हम न जाएंगे मैं समझती थी तुम कैरेक्टर की लग्यों वादा करती हो तो दुनिया इधर की उधर होजा निभा के रहती हो लेकिन मुझे मालूम हो गया सुनलिया कि तुम जूर भी बोल सकती हो बादा करके दोर भी सकती हो मैं तुम्हे किस तरह समझाओ कि मेरा कुसूर नहीं है वो सबरतस्ती आगया भगवान की सोगन मेने उसे नहीं बुलाया मैंने टालन चाहा, मगर मुझ किसी तरह नहीं मान। तुमने कभी ये भी सोचा, कि देव मुझ से शादी करने आया था। आज जिदर निकल जाती हूं, लोग हसते हैं, आवाजे कसते हैं, कहते हैं, ये घराना भी खूब है बड़ी उससे शादी कर रही है, छोटी उससे इश्ग कर रही है, इन लोगों में शरम नाम को नहीं, जिसकी शरीफ मा घुट घुट कर मर गए, उसकी शरीफ बेटी, अपनी बेहन के होने वाले शोहर से ये गुल खिला रही है मुझे खामोश हो जाओ, शिला, मुझे खामोश कर सकती हो मैं, लेकिन लोगों की जबान पर ताले नहीं लगा सकती मैं पूछती हूँ, तुम अपनी मा का बदला मुझे तो नहीं ले रही हो, तुम समझने की कोशिश को नहीं कर दी, कि उल्जे हुए दामन को जख्का दे कर नहीं छुड़ा जाता देव इतना करीब आ चुका है कि उसे आसानी से दूर नहीं किया जा सकता देव मुझे मुझे प्यार करने लगा है, वो सच मुझे प्यार करता है यही तो तुचाहती ती मरी चाहती ती? मैं हर्किस नहीं चाहती थी आज आपनी लगाई हुए आग में मुझे को चलना पर रहा है शीला ने मेरे बाप अगज कर मुझे माफय मांदी अब मैं क्या करूँ? भगवान के निया बता में क्या करू दाती? साफ साफ क्यों नही कह दिती, कि दुल्या छूट सकती है लेकिन दो प्यार करने वारे दिल एक दूसरे से अलग नहीं दो सकते ये तो मेरे मुझे कभी नहीं निकल सकता तो पागल तो मी हो गई? हाँ मैं फागल हो गई हुआ दादी मुझे ऐसा रास्ता बताये कि वो मुझे नफरत करने लगे मुहबत की मंजिर की तरफ चलती चलती एक वोड ऐसा आ जाता है जहां प्यार अमर बन जाता है और नफरत के रास्ते को सो दूर हो जाते है मैं उन रास्तों कर दूर निकालूँगी मैं उन्हें देखा दूने कि मैं अच्छी नहीं बुरी हो बहुत बुरी लड़की हो किस तरह दूसरों से मिल जोड़कर उनके साथ जूठा प्यार चता कर इससे मुहबत और बढ़ जाएगी मैं दूसरों के साथ दान्स करूँगी उसकी तरफ देखूंगी भी नहीं वो इसको यक आदा समझेगा परदाश कर लेगा पेटी उसने शीला को क्यो नहीं परदाशे किया इसलिए कि शीला ने दिल सदिल मिलाकर खरीदार नहीं छूमगा था वसन से खरीदाद होने निकले थी कि इस साल मिस्सिमला को फिल्म का कॉन्ट्रेक्ट मिलने वाला है इसलिए ब्यूटी के साथ-साथ एक्टिंग टैलन्स देखने के लिए हर कैंडिडेट को डिफरेंट कॉस्ट्यूम में डांस और सॉंग नंबर्स के थुरू देखा जाएगा अपड जाएग को चाहर एक ज़िए साथ-सा-फॉऑझे कोई प्लिफ कोईटिंग कोई ने माई प्रस कॉ सा मिस्सिमला कोट्टेश में ह मुसिमला को हेड़ाओ से जो थय दू मीनाम मस्सिमला कहसा ने होजा है जो helping partners की हैसिय से song and dance में इनकी मदद करेंगे Oh, excuse me, Mr. President, Oh, ladies and gentlemen मुझे अफसूस है के contest में शरीक होने के लिए मुझे बहुत देर हो गई आपकी जाज़त है क्या मैं भी शरीक हो सकती हूँ? Yes, yes, of course, of course, why not? Yes, yes, yes अंटी ये पिस्तोल देख रही हो एक गोली काफी होगी मार दो इसे अंटी, अब क्या कह रही है? घबराओ नहीं, चला दो गोली मैं कह दूँगे के खून मैंने किया है मैं समझी नहीं तुम यहां बंधन के क्या कर रही हो? सिंदगी के चौसर का आखरी पांसा भेक रही हूं, आंटी तुमने शीला से वादत किया था कि उसके रास्ते से हट जाओगे देव को लोटा दोगी मुझे अपना बाद याद है आंटी फिर भी यहां बाट के बंसिगार कर रही हूं आप उन पे भरोसा रिखे आंटी रात भी है धुआँ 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 हुसन भी है उदास उदास दिल में कई कहानिया याद सी आके रह गई अभी खुशी-खुशी कॉंटेस में शरीफ होना चाहती थी अभी उदास हो गई क्या फिल्म स्टार बनने कह रादा है मैं तो सचमच शीला की मदद करने आई थी उसे बाजी हारने आई थी और वो सोचती है बाजी जीतने आई हूँ शीला को मदद करने आई थी इस लिबाज में कितनी खुशूरत मौले होती हो जी चाहता है देखता ही रहू मेरा भी तुम्हारे साथ कॉंटेस में शरी होने को दिल चाह रहा है कुछ असरत रहे क्यों जाए यह असरत रहे क्यों जाए कुछ असरत रहे क्यों जाए कुरिया है यह हुआ है कुरिया है यह हुआ है मुस्कुराय खेत प्यासे तरसे तरसे बात लोते है यह हुआ प्यार परसे हिए फरत थरत रोते है मुस्कुराय खेत प्यासे तरसे हुआ है मुस्कुराय खेत प्यासे तरसे हुआ हुआ अखया य Pepper Shaggya पूंत पूंत जिन्दगी का गीत है बातलों से प्यार परसे मुष्या राय खेता प्यार से तरसा है मुष्या राय खेता प्यार से तरसा है बातलों से प्यार परसे मुष्या राय खेता प्यार से तरसा है जूमके पजना जूमके घूमके घूमके देख तेरा पास तेरा मीत है बातलों से प्यार परसे मुष्या राय खेता प्यार से तरसा है बातलों से प्यार परसे मुष्या राय खेता परसा है मुष्या राया फेला ब्राया तरस्या तरस्वाई मुष्या-ई-व्या का रजन और रजन व्या तरस्या तरलु के ए हिर दे टो गाल, तर रसे, आ था ओ, तर रसे! कुस्न वाले वफा नहीं करते ये किसी का भला नहीं करते जराग दिल का जला दो बड़ा अंधेरा है बड़ा अंधेरा है जरा से शाम तो हो ले अभी सवेरा है अभी सवेरा है नटालो आज हमें तीसरा ये फेरा है हुस्न वाले वफा नहीं करते ये किसी का भला नहीं करते अगजिजा रहो तो सामना अगजिजा रहो तो सामना अरडडडडडडड दिल को थामना आपिजिजदा रहो तो सामना अज़स लगए यह क्या दिल को थामना ज़स लगए लगए खाहिए लगए रही भीए लगए गशेट लिखेढ़ा सोनिया! हाट यह संग्रेटिलेशन्स, मिस्सोनिया! थैंक यू सैं यह रहा आपका टेप रिकॉटर कापल भाईस के तरफ से और यह फिल्म का कांट्रेक्ट फिल्मालय कंपनी बंबे के तरफ से मुझे इस फिल्म कांट्रेक्ट मिलने के सबसे ज्यादा खुशी हुई है थैंक यू सर्थ Now ladies and gentlemen, helping partners के हैसिय से जो स्पोर्टिंग स्पृट्ट देवकुमार महरा ने दिखाई है हॉनरबल जजज के फैसले के मताबिक ये तंजिस्टर रेडियो उनको प्रेजन किया जाता है Mr. देवकुमार महरा ये रेडियो सर्थ Thank you, sir. Thank you. Please may I use the mic, sir. Oh, certainly, certainly. Thank you. Ladies and gentlemen, सत्मुछ Sonia ने स्टेज पर बहतरी इन acting किया है लेकिन इनकी रियल लाइफ में भी acting का कोई जवाब नहीं इसलिए मैं ये रेडियो में Sonia को प्रेजन करता हूँ जहां भी जाओंगी ये दोफ़ा तुम्हेरी याद दिलाता रहेगा इस रेडियो को दिल शे लगा कर रखूंगी Thank you, dear. इसावर्च बड़ी बजदिल हो, इतनी सी बात पर रो रही हो शीला मैं प्यार की जिन्गी छोड़कर शोरत की जिन्गी की तरफ भाग रही थी ना तो शोरत मिली और न प्यार तुम देव से साव सा क्यों नहीं कह देथी कि तुम्हारा और सोनिया का छगड़ा हुआ था और सॉनिया ने देव को अपनी महबत चक्कर देनी की शर्ट लगाई थी लेकिन वो तो सॉनिया से महबत करने लगा है लेकिन सॉनिया तो सिर्फ अपने शर्ट के खादरों से पागल बना रही है वो महबत-महबत नहीं करती इस टू लेट, वीजे इट इस निवर चू लेच हाई बिचारा देव मुझे तो उस पर तरस आने लगा है अगर तुम नहीं कह सकती तो मैं जा कर उससे साफ साफ कहे देती हूँ यह सच है जो शिलाज आपा भी कह रही थी आई यह मेरे साफ अब सोस है यह सब बात ही मुझे आपसे क्या नहीं पढ़ी अब आप क्या करेंगी यह मजाग अब रम लाने वाला है हलो सोनिया हलो देग यह तो बड़ी जयाती है हम सब बगएर मिले चलियाई इतनी बड़ी काम्याभी पर मुबारक बात भी पेश करने का मौका नहीं दिया तुमने आज की रात क्या चक्कर चलाया है तुमने समझ में नहीं आता है यह काया पलट हुई तो कैसे दिल में रह रहे के यह सवाल उड़ता था कि अगर यह सोनिया है तो वो कौन थी जिससे महबत के खौलो करार हुए थी और अगर वो सोनिया थी तो यह कौन है जिसकी हर नाजर बेगाना है वो दिन भी याद है जब तुम्हारी आखों से मौपत तुम्हारी आदाओं से प्यार और तुम्हारी होटों से इतनी मासूमयत टपकती थी कि मुझ जैसा काफिर इंसान भी तुम पर एमान ले आया और सच पुछो तो सोनिया अगर आदमी हर लड़की पर अपना दिल निछावर करता रहे तो आखिर जीए क्यों कर यार को तो हम और तुम कुछ अच्छी तरह समझते है कोई दिल बहलाने के लिए करता है कोई शोहरत के लिए करता है कोई पैसा कमाने के लिए करता है कोई शर्ट जीतने के लिए करता है और एक अद बेफकुप जान की बजी भी लगा देता है जान भी दो क्या रखा है इन छोड़ी छोड़ी बातों में घलती वी रात के और कुछ गंटे बाकी रह गए Let's drink, let's dance, let's celebrate Let's have some fun in life आँगों में रोशनी जरा कुछ चुप से रही है तुम्हारी खुबसूरती और इस हसीन मौसम में चार चांद लगाने के लिए हलका हलका म्यूजिक देव, मैं तुम्हें कहानी सुनाना चाहती हूँ जो मैं तुमसे कहना सकी एक छोटी सी ठुकराई हुई लड़की ने फूल की शाख का सहरा पाकर अपना आश्याना बनाने की कोशिश की थी वो बनाने भी न पाई थी कि उस आश्याने पर बिजली तूट पड़ी अपनी बेहन की बेचैनी उससे नहीं देखी जाती बेहन के आशू दिल में तलवार बनकर उतर रहे हैं उत्रा उत्रा चेहरा जैसे उसे खाई जा रहा है अगर तुम उस लड़की से सच मुझ प्यार करते हो तो वो लड़की तुम्हारी पाऊं पकड़कर भीक मांगती है शीला को अपना लो, सारी सिंदगी असान मन रहेगी मुहापत की आपरू तुम्हारे हाथ है उसे तुम पर बड़ा भरोसा है देव तुमने उसकी किसी बात पर ना नहीं की एक आखरी खौईश और पुरी करते जाओ अब वो कभी तुम्हे कुछ नहीं कहगी तुम्हारी का सम्हे कुछ नहीं कहएगी मुहापत के खादिर जान बेज सकता है सोन्या मगर मुहापत की शान नहीं बेज सकता कल सुबह मैं यहां से चल जाओंगा और जब तक चान राकी है तुम्हारा इंतजार करता रहूँगा इतनी मुखबत कभी किसी ने मुझसे नहीं की अगर मैं चान के बाजी लगा दू तो ये बाजी भी तुमसे चीद सकती हो अवब ये झान के बाजी बाजी तुमसे इतना है। अवब है तुमसे बाजुगा इंतना है। आप तो जरा सी बात पर घबरा जाते हैं आपके खाल में यह जरा सी बात है सोनिया के ख़त से साफ पता चलता है कि वो चार दिन में लोटाएगी जाने है लड़की गई क्यों शीला की खातिर परबानी कर रही है इतना भी नहीं समझती है आप मानती हूँ लेकिन इस वक शीला की शादी का सवाल ज्यादा जरूरी है अपनी बच्ची की शादी सोच सकती है आप लेकिन दूसरे की बच्ची की मौत नहीं सोच सकती और शीला ने जिद में आके जान दे दी तो शीला मेरी लड़की है, मर सकती है लेकिन अपने स्वर्गी बड़े भाई की निशानी को मैं हरके बिटने नहीं दूँगा सोनिया को ढूणने के लिए मैं पुलिस की मदद दूँगा इसमें हमारी बदनामी है, हमारी सारी घर के बदनामी है आप समझते क्यों नहीं मैं सब समझता हूँ लेकिन एक लड़की की जिन्दगी और मौत का सवाल और आप बनामी लिए फिर रही है अच्छा अच्छा, मैं आपको यकीन दिलाती हूँ, हम सब उसे ढूणने कालेंगे वो जरूर मिल जाएगी जब से ये देवने घर में कदम रखा है, जाने कैसी कैसी बाते हो रही है दादी आपने सुना? मुझे सोनिया का खत मिल चुका है मेरी वज़ा सबसकी जान जा रही है कुछ बाते ऐसी है, शायद मैं किसी से ने कहती है मगर आज की वाकिया ने तुम से कहने पर मजबूर करती है बेटा, मैं बाहर से खुश और अंदर से बहुत ज्यादा दुखिया औरत हूँ इन आखों ने सोनिया की मा के घर तबाह होते देखा उसको घुट-घुट कर मरते देखा बड़े बेटे कर दाग देखा तुम्हारे किसम मुझे मर जाना चाहिए लेकिन ये सोनिया मुझे मभूर लेती और देखुते बेटे, खुद मरने चले गई अगर उसकी जान के साथ कुछ नेके बदी होगी तो तुम यू न चले जाना इस घर से एक अर्थी और उठाकर ले जाना दादी, मैं आपको बचन देता हूँ कि सोनिया की जान बचा लूँगा और अगर ना बचा सका तो इस घर से मेरी लाश बाहर जाएका मैं तुमसे माफी मांगने आया हूँ, शीला माफी की क्या बात है, तुमने किया ही क्या है शीला, मैं तुमसे शादी करना चाहता हूँ क्या कहा, शादी, क्यों मजाख कर रहे हूँ मैं सतनु तुम तो शादी करना चाहता हूँ शिला सर अपने दिल पे हाथ रखे ये तो कहते न कि जो तुमारी जबान पर है वही तुमारे दिल में भी है अगर दिल की हर खाईश पूरी हो जाए तो बदलते हो इस जमाने की कसम फिर तो न जीने में मज़ा है और न मलने में मज़ा तो जब है कि कुछ असरते पूरी हो जाए कुछ हर्मान निकल जाए और कुछ हर्मानों को पूरा करने की जूटी उमीद पर जिंदीगी की बाकी दिन काट दिये जाए इसका मतलब ये हुआ कि आदमी अपने आपको फरेब दीता रही यही फरेब तो इनसान को जिन्दा रखता है शीला नहीं तो दम निकल जाए आदमी का बड़ी आर्जों से तुम्हें यहाँ बलाया था मैं भी बड़े अर्मान लेके आया था फिर तुम बदले किस तरह अब यह पूछने से क्या हासिल तुमको जवाब देना पड़ेगा तुम्हारे हुसुन का गुरूर बरदाश कर सकेगा जवाब किस खुरूर का जिकर कर रहे हो जिसको तुम्हारी बेवफाया मिटा चूके है शीला चार दिन की जिंदिगी में अच्छाई का बदला अच्छाई से दिया जा सकता है किसी भी ऐसान का बदला किसी और ऐसान से दिया जा सकता है पैसे से दिया जा सकता है मीठी बातों से दिया जा सकता है बगर एक चीज है और वो कहलाती है महबबत जिसका जवाब सिवाए महबद के और किसी चीज़ से नहीं दिया जा सकता अब वो महबद मुझे तुमसे कभी नहीं मिली चोटखाई हुई तबियत में दूसरा सहरा ढूर लिया किसमत को वो भी नामन्सूर हुआ तो अब मेरे पास क्यों आया हूँ जाओ ना से हसीन मलना के पास जिसने तुम्हारी किष्टी को तुफान मिला के छोड़ दिया मैं तुमसे तुफान का शिपा करने नहीं आया हूँ शीला फिर क्यों आया हूँ एक मासुम की जान बचाने पड़ो यह खत चार दीन के अंदर अंदर सची बात कहने वाले पागल ही हुआ करते खामुश हो जो , Mein किसी की जिद बर्दाश्ट नहीं कर सकते सवाय अपनी जिद के तुम्हारी जिद के वजह से किसी की जान जा रही है तुम्हें जरा परवा नहीं कोई मजलू मर रहा है, तुम्हारे घर में दिवाल ही हो रही है एक बहन शर्ट जितने के बाद तुम्हारी खुश्यों पर अपनी जान निचावर कर रही है और तुम दूर खड़ी हुई उसके मलने का तमशा देख रही हो शीला, तुम उसे बचा सकती हो, सिर्फ तुम बेहन के नाते न सही, इंसानियत के नाते बचा लो शराफत के नाते बचा लो, आदमियत के नाते बचा लो मुझ से शादी कर लो, शीला भगवान की सौगन जो तुम चाहोगी वही होगा जिदर तुम इशारा करोगी, आँखे बिचा दूगा मैं तुमको सीने से लगाए राखूँगा, शिला जिदर तुमारे कदम उठेंगे मैं उस चोग को तुमारी कसम जननत बना दूगा, जननत बेव छोग कर अंया। युम कर दो ठाखू कर दो युम 悲ाए तुम थाख युम युम उननत ई sana शिमले के शरी राजपाल सिंग की लड़की, मिस शीला सिंग की शादी, मिस्टर देव कुमार महरा से, कल रात को आठ बजे हो रही है इस शादी की कमेंटरी, कल रात को रेडियो से आठ बजे सुनाई जाएगी शाम के आठ बजे हैं, अब हम आपको शिमले की एक रंगीन शादी का हाल इस तरह सुनाएंगे जैसे आप अपनी आखों से देख रहे हो, शादी, मशूर चागीरदार मिस्टर देव कुमार महरा और शिरी राजपाल सिंग की कलौती बेटी, शीला देवी की हो रही है पूनम के चांद के दो टुक्रे, जो कुछ देर के बाद दूरा चांद बनकर एक दूसरे में मिल जाएंगे लोगों ने दूला का स्वागत किया, सब मेमानों के दिल में एक बार फिर जवान होकर दूला दुलन बनने की आर्जू करवटे लेने रगी जीवन में वफादार रहने की गाठे बांदी गई, मंत्र शुरू हुए आकाश पे रंगीन बादल चाय हुए है, सजावट और रोशनी से ये जगए इस तरह तडप रही है, जैसे आशिक का दिल तडप रहा हूँ सभी के मूपर खुशी की लहर दोड़ गई, इस मुबारक घड़ी के लोग सबने देखते हैं कि कब उनके बच्चे जवान होकर दूला दुलन बन जाएंगे मुबारक बात की बारिश होने लगी, तोफे दूला दुलन के हाथ चुनने को बेताब नजर आने लए खुश नसीब हैं वो तोफे, जो इन सुन्दर हाथों से मिलकर अपनी किस्मत बिनाज करते हैं मगर दूला की निगाहें नजानी किसे ढून रही हैं उसने घवरा के कहा, सभी ने हमें मुबारक बात दिये, मगर एक मुबारक बात का कर्जा किसी पर उधा रह गया अगर मेरी आवास उसके कानों तक पहुँच रही हो, तो उसे मेरे कसम, मेरा कर्जा सरूर चुखा दे हलो देव हलो सोनिया, कहा हो तुम? मुबारक हो देव शुक्रिया, अब तो वापस आजाओ, तुम्हारी जित पूरी हो गई माफ करतो देव, इसनी दूर आचुके हो, कि अब वापस नहीं आ सकती अगर यह सच है, कि मरने के बाद आत्मा आत्मा सी मिलती है, तो अब न सही लेकिन कभी न कभी, कही न कहीं, जरूर मिलेंगे यह तुम क्या करी रही हो? यह तुम क्या करी रही हो सुनिया? अब आत्मा सुनिया सुनिया! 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 मुस्मा आत्मा से सुनिया! हलो, कैलिफोन एक्सचेंज, यस, यस, थैंक यू, सोनिय का पता मिल गया, कहा है वो इसको, सीटी डाग बंगलो में है, कहीं सोनिय हमारा खेल समझ तो नहींगी, कि रेडियो पर शादी कर रहा हमा दरस्ते उसका पत्ता लगाने की तर्की थी, नहीं शीला, लेकिन मुझे जल अब देव कुमार महरा को लोग मजबूर कर रहे हैं, कि दूर दूर से आये हुए महमानों का एक तड़पते हुए गाने से स्वागत करें, आखिर महमानों ने मना ही लिया यू जिन्दगी के रास्ते सवारते चले गए, सवारते चले गए, कदम कदम पे हम तुम्हें फुकारते चले गए, फुकारते चले गए यू जिन्दगी के रास्ते सवारते चले गए, सवारते चले गए, कदम कदम पे हम तुम्हें फुकारते चले गए, फुकारते चले गए, यू जिन्दगी के रास्ते जो प्यार में गुजल गई वो जिन्दगी थी जिन्दगी जो प्यार में गुजल गई वो जिन्दगी थी जिन्दगी निखारते चले गए यू जिन्दगी के रासते सवारते चले गए कदम कदम पे हम तुम्हें पुकारते चले गए यू जिन्दगी के रासते चला है राही प्यार का हवाओं दे दो रास्ता असम तुम्हें है प्यार के है दो दिलों का वास्ता चला है राही प्यार का हवाओं दे दो रास्ता असम तुम्हें है प्यार के है दो दिलों का वास्ता ये दो दिलों के बस्तियां मगर भवर में कश्तियां उतारते चले गए उतारते चले गए यो जिन्दगी के रास्ते सवारते चले गए कदम कदम पे हम तुम्हें उतारते चले गए यो जिन्दगी के रास्ते ख्याल तेरा साथ है और याद तेरी पास है मिलेंगे जिन्दगी में हम अभी तलक ये आस है ख्याल तेरा साथ है और याद तेरी पास है मिलेंगे जिन्दगी में हम अभी तलक ये आस है ओसोनिया, ओसोनिसोनिया, ओसोनिसोनिया, के плоätzen को, यसोनिसोनिया, ओसोनिया, ऑसोनिसोनिया, थोसोनिया, ओसोनिस्दा ऐसा है का द्सक्नाइए प्ली काoweा, दfliesीं में प्लाओी,ня,ीही किष्छी ayudते दिनिया में काने पनल प्लाओेसे घिय दो, प्लाओेसे में तिसक ऐ ==== झाल कि पो नार्च झालग हो यद का मृग्डरी झो जो, झो झो, ची जो, झो, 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 झो. तैने प्षाही बजय का थे वहा है system मैं तुमने मुछे कियो बचा लिया इसलिए कि मैं तुम्हारा बगर्ची नहीं सकता पागल हो गया हो तुम्शिला के बन चुके हो तुम्हारा शादी हो चुकी है अब हमारा प्रोग्राम हत्म हो अभी अभी आप रेडियो से देव कुमार महरा का लिखा हुआ ड्रामा सुम्ले की एक रंगेन शादी सुम रहे थी ड्रामा? हाँ ड्रामा और शादी कैसे होती? दुलहन जो नख्रे करके भाग गए थी फागल हुई हो तुम सचमत प्यार करके इतनी बड़ी खुर्बानी कर सकती हो मैं बहन होकर इतनी से जित के फुर्बानी नहीं कर सकती दिल ठाम चले हम आज किधर कोई देखें, कोई देखें वे जैन जिगर वे ताब नजर कोई देखें, कोई देखें दिल ठाम चले हम दिल ठाम चले हम आज किधर कोई देखें, कोई देखें वे जैन जिगर वे ताब नजर कोई देखें, कोई देखें दिल ठाम चले हम ऐसी ही और सदा बहार फिल्में और गाने देखने के लिए आज ही डाउनलोड करें शिमारुमी और सब्सक्राइब करें क्लासिक पैक अर्में में बहार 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 करेंपी करें के लाउनलोड़ करें देखें